एक लड़की ने अपने होने वाले पति के सामने रखी एक ऐसी अजीबोगरीब शर्त। उसने कहा कि शादी के बाद हम संबंध नहीं बनाएँगे। अगर तुम्हें यह शर्त मंजूर है तो तुम मुझसे शादी कर सकते हो। शादी हो जाती है, लेकिन दोस्तों शादी के बाद लड़के की नीयत डिग जाती है और एक बार उसके साथ संबंध बना लेता है। उसके बाद वह लड़की उसके प्राइवेट पार्ट को काट करके फेंक देती है। आखिर क्या हुआ था इस घटना के अंदर, पूरी जानकारी और पूरी सच्चाई यहाँ पर जानने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना है राजस्थान के बीकानेर के एक छोटे से गांव की, जहां पर एक मौली नाम की लड़की रहा करती है, जिसकी उम्र अभी 19 साल है और 12वीं क्लास उसने पास की हुई है। वह अपने जीवन में पढ़ लिख कर एक बड़ा अफसर बनना चाहती है। उसकी माँ की मौत पहले ही हो चुकी है, उसका पिता है और पिता का नाम होता है शिव शंभू। अब यहाँ पे वह पिता से कहती है कि बाबूजी मैं पढ़ लिख कर बड़ा अफसर बनना चाहती हूँ। तो पिता बड़ा बेचारा भोला भाला सीधा साधा कह देता है कि ठीक है, तू पढ़ लिख ले, मैं पढ़ाऊँगा तुझे बेटी। लेकिन कुछ समय के बाद समय बदलता है। एक गांव का ही एक बुजुर्ग आदमी उस उसके पिता शिव शंभू के पास आता है और उससे कहता है कि शिव शंभू, बेटी जवान हो चुकी है, इसकी शादी कर दे, इसके सर पर माँ का साया नहीं है, यह बिगड़ जाएगी, तुम्हारी हाँ, तुम्हारी बदनामी करवा जाएगी। शिव शंभू की समझ में कुछ बात आ जाती है और अपनी बेटी से कहता है, तुम ऐसा करना बेटी, शादी के बाद पढ़ लेना, लेकिन अभी तुम्हारी शादी होना ज़रूरी है। तो यहाँ पर उसकी शादी के लिए लड़का ढूंढा जाता है और पड़ोस के ही गांव में कैलाश नाम का लड़का उसकी शादी के लिए मिल जाता है। मौली उस कैलाश नाम के लड़के से बात करती है और उसे कहती है कि मैं आगे पढ़ाई करूंगी और जब तक मैं पढ़ लिख कर कुछ बन ना जाऊं तब तक तुम मेरे साथ संबंध नहीं बनाओगे। अगर तुम्हें यह मंजूर है तो मैं तुम्हारे साथ शादी करने को तैयार हूँ। तो यहाँ पर जो कैलाश होता है वह मान जाता है, राजी हो जाता है और फिर बड़े धूमधाम से उन दोनों की शादी कर दी जाती है। शादी होने के बाद जो कैलाश होता है वह अपनी पत्नी को अपने घर लाता है। वह देखता है एक दिन दो दिन वह पढ़ाई कर रही होती है, लेकिन कैलाश के जो दोस्त होते हैं वह जब उससे बात करते हैं और कहते हैं कि तू क्या कर रहा है, तू संबंध क्यों नहीं बता बनाता उसके साथ, वह पढ़ लिख करके भाग जाएगी और तू देखता रह जाइयो, वह किसी और अफसर के साथ भाग जाएगी, इसीलिए तुम्हारे साथ संबंध नहीं बना रही है, वरना संबंध बनाने में क्या जाता है, क्या तुम उनकी उसकी किताबों को फाड़ दोगे। तो यहाँ पर कैलाश के दिमाग में कुछ बात बैठती है कि हाँ यह बात तो सही है, मैं पढ़ने लिखने से तो मना नहीं कर रहा, लेकिन वह संबंध बनाने से मना इसलिए कर रही है कि वह किसी और के साथ भागेगी। तो यहाँ पर यह बात उसके मन में बैठ जाती है और शाम को जाते ही ज़बरदस्ती वह उस लड़की जिसका नाम होता है मौली, उसके साथ ज़बरदस्ती संबंध बना देता है।
अब पहली बार जब उसने संबंध बनाए थे तो मौली उसको माफ़ कर देती है और उसे सख्त हिदायत देती है कि अब मेरे साथ ऐसी हरकत मत करना, वरना कुछ और हो जाएगा। लेकिन लड़का कहाँ मानने वाला था, उसको तो ज़बरदस्ती करनी थी। दूसरा दिन होता है तो वह ज़बरदस्ती फिर से मौली के साथ संबंध बना देता है और अब मौली गुस्से में आ जाती है और रसोई में से एक चाकू निकाल कर लाती है और उसके प्राइवेट पार्ट को काट डालती है। और दोस्तों उसके बाद वह चिल्लाने लगता है, घर वाले इकट्ठा होते हैं और वह घर वालों को साफ साफ बता देती है, मैंने इसका प्राइवेट पार्ट काटा है क्योंकि यह शर्तों पर खरा नहीं उतरा था। मैंने शादी से पहले ही कह दिया था, जब तक मैं पढ़ लिख कर कुछ बन ना जाऊं तब तक मैं इस काम को नहीं करूंगी। इसने ज़बरदस्ती मेरे साथ यह कांड किया है। तो यहाँ पर दोस्तों पुलिस को बुलाया जाता है, मौली को अरेस्ट कर लिया जाता है, उसको जेल में डाल दिया जाता है। अब बना लो यहाँ पर भविष्य। यानी कि ऐसी बेवकूफ़ी भरी बातें भी किसी किसी के दिमाग में आ जाती हैं। अफसर बनना है अफसर बनिए, पढ़ना लिखना है पढ़िए, लेकिन शादी होने के बाद ये कौन सी मतलब एक मजबूरी थी या फिर यह कौन सी बात थी, कौन सी शर्त थी कि संबंध नहीं बनाएंगे। शादी लोग किस लिए करते हैं? घर चलाने के लिए, घर बसाने के लिए, बच्चे हो जाए, परिवार चलने के लिए। लेकिन यहाँ पर इस बात से क्या फ़र्क पड़ता? क्या संबंध बनाने के बाद वह अपनी किताबों को फाड़ देती, या फिर संबंध बनाने के बाद उसका दिमाग नहीं चलता, या फिर संबंध बनाने के बाद किसी नई नौकरी के लिए फार्म नहीं भरे जा सकते थे? क्या नहीं हो सकता था? सब कुछ हो सकता था, लेकिन यह बेवकूफ़ी थी, लड़की की बेवकूफ़ी कहेंगे। और आप जो भी कुछ कहना चाहते हैं अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। ऐसी ऐसी घटनाएं देश और दुनिया के अंदर हो जाती हैं। दोस्तों सावधान रहें, बचकर रहें, अपने आप को बचा कर रखें, कभी भी ऐसे चक्करों में ना पड़ें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो उसको शेयर ज़रूर कर दिया करें। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।